बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my dear students. सबसे पहले आप लोगों को welcome है TheExcellenceacademy platform पर। डियर स्टूडेंट्स, आज हमने systematics का एक टॉपिक डिस्कस करना है जिसका नेम है characters with low weight. High weightage character को हम लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे हमने बात करनी है characters with low weight. तो इसमें हमारे पास सबसे पहले जो हमने मेंशन किया है वो है वेरिएबल करेक्टर। कोई भी करेक्टर जितना ज़्यादा वेरिएबल होगा, जितनी ज़्यादा उसके अंदर वेरिएशंस आएंगी, वो उतना ही ज़्यादा लो वेट करेक्टर होगा, चाहे वो जनरेशन आफ्टर जनरेशन हो या स्पीशीज़ टू स्पीशीज़ हो। तो जितना ज़्यादा वो वेरिएबल होता जाएगा उतना ही ज़्यादा वो लो वेट करेक्टर कहलाएगा। एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें हमारे पास high variability of wing venation in insect. Insects की विंग वेनेशन के अंदर जितनी भी वेरिएबिलिटी है वो इसकी एग्जाम्पल कहलाएगी हमारे पास। और अगर इसी तरह दूसरी एग्जाम्पल की बात करें तो hair in mammals are highly variable. ऐसा नहीं है कि जो हमारे पास मैमल्स हैं उनके अंदर वेरिएबिलिटी नहीं होती, हेयर्स के अंदर, हेयर्स के अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएबिलिटी पाई जाती है। तो इस लिहाज से ये भी हमारे पास लो वेटेज करेक्टर कहलाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है नो कंसिस्टेंसी। ये जो हमारे पास लो वेटेज करेक्टर हैं ये दरअसल उलट है हमारे पास हाई वेटेज करेक्टर का। तो इसमें हमारे पास नो कंसिस्टेंसी, उसमें हमने कंसिस्टेंसी को पढ़ा था। तो जो करेक्टर जितना ज़्यादा उसके अंदर नो कंसिस्टेंसी होगी, जितनी ज़्यादा उसके अंदर मुस्तकिल मिजाजी नहीं होगी, वो उतना ही ज़्यादा लो वेट करेक्टर कहलाएगा। जितनी ज़्यादा करेक्टर के अंदर नो कंसिस्टेंसी होगी उतनी ही ज़्यादा उसके पास phyletic इंफॉर्मेशन कम होगी, और जितनी phyletic इंफॉर्मेशन कम होती जाएगी उतना ही उसका वेट कम होता जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास नो कम्प्लेक्सिटी या सिंपल करेक्टर्स। ऐसे करेक्टर जो सिंपल हों, जिनके अंदर कम्प्लेक्सिटी ना पाई जाए और उनके लिए फिर डीप स्टडीज़ भी रिक्वायर नहीं होती, डीप रिसर्च भी रिक्वायर नहीं होती, जीनोटिपिक जो उनके एक्सप्रेशंस हैं या जीनोटिपिक जो स्टडीज़ हैं वो भी कम्प्लेक्स नहीं होती, सिंपल होती हैं। तो इसमें ये हमारे पास लो वेटेड करेक्टर होते हैं क्योंकि इनके रिजल्ट्स जो होते हैं वो फिर सेटिस्फाइड नहीं होते लिविंग ऑर्गेनिज्म की क्लासिफिकेशन के लिए। तो इस लिहाज से ये फिर हमारे पास लो वेटेड करेक्टर होते हैं। जितना ज़्यादा सिंपल होता जाएगा करेक्टर उतना ज़्यादा वो लो वेट होता जाएगा। एग्जाम्पल की अगर बात करें तो इसमें अगर हम वर्टिब्रेट्स जितने भी हैं उनके पास बैकबोन होती है, तो ये वाला जो करेक्टर है इंतहाई सिंपल करेक्टर है वर्टिब्रेट्स का। तो जितना ज़्यादा सिंपल है उतनी ही ज़्यादा ये हमारे पास लो वेटेड करेक्टर है। नेक्स्ट है हमारे पास हैव इकोलॉजिकल इन्फ्लुएंस। कोई भी करेक्टर जिसके ऊपर जितना ज़्यादा इकोलॉजिकल इन्फ्लुएंस होता जाएगा वो उतना ही ज़्यादा लो वेटेड करेक्टर होता जाएगा। यानी कि इकोलॉजी के लिहाज से उसके अंदर चेंजिंग आती जाएंगी, तो जब चेंजिंग आती जाएंगी इकोलॉजी के लिहाज से तो वो उतना ही ज़्यादा हमारे पास लो वेटेड करेक्टर होगा, क्योंकि ये डिफरेंट रीजन्स के अंदर, डिफरेंट एरियाज़ के अंदर इकोलॉजी की चेंजिंग की वजह से ये सर्वाइव नहीं कर सकेगा। तो जब ये सर्वाइव नहीं कर सकेगा, इकोलॉजिकल इन्फ्लुएंस को ये महसूस करेगा, तो फिर ये हमारे पास लो वेटेड करेक्टर होगा। फिर इसे क्लासिफिकेशन के लिए कम यूज़ किया जाएगा, ज़्यादातर हाई वेटेड जो हैं करेक्टर्स वही यूज़ किए जाएंगे, इन्हें फिर कम तरजीह दी जाएगी, क्योंकि डिफरेंट एरियाज़ के अंदर जो डिफरेंट कंडीशन होगी फिर ये उनके अंदर सर्वाइव नहीं कर सकेंगे ये वाले ऑर्गेनिज्म। एग्जाम्पल की बात करें तो टेरेस्ट्रियल मैमल्स, एम्फीबियंस, रिप्टाइल्स जो हैं ये फिर अंटार्कटिका की अगर हम बात करें तो यहाँ वहाँ पे ये सर्वाइव नहीं कर सकते, क्योंकि टोटली वहाँ पे इकोलॉजी और वहाँ की क्लाइमेट डिफरेंट होती है, तो ये फिर इफ़ेक्ट्स को महसूस करते हैं और फिर ये वहाँ पे सर्वाइव नहीं कर सकते। तो ये था डियर स्टूडेंट्स हमारे पास लो वेटेड कैरेक्टर्स। होप सो आपको लेक्चर समझ आया होगा। काइंडली आप चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें and stay connected for more videos. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।